तो स्टेट की बहाली को सीधे सीधे बिहार के शिक्षा मंत्री और शिक्षा विभाग ने तबाह किया है। जो नॉन मेरिट में है, जिनको आपने कह दिया था कि आप अपनी नौकरी पक्की समझिए, और जो लोग मेरिट लिस्ट में आए हैं, आप इनके साथ नाइंसाफ़ी मत कीजिए, क्योंकि आपने कहा है एडवर्टाइजमेंट में कि ये जो बहाली है ये कॉम्पिटिटिव बहाली है, तो आप सबको नौकरी दीजिए। आपके पास तो सीटें तो तीन लाख खाली हैं।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Live Nation7 में आपका स्वागत है। मैं शादाब मलिक। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। तो अभी हमारे साथ मौजूद हैं माले विधायक संदीप सौरभ जी। STET के भी अभ्यर्थी बहुत परेशान हैं। 2019 बैच 2019 में एक नोटिफिकेशन आया था और बाद में उस नोटिफिकेशन को रद्द कर दिया गया, जबकि उसमें एग्ज़ाम हुआ, उसमें बाज़ाब्ता लोगों ने कम्पीट किया और बाद में शिक्षा मंत्री का कहना है कि मेरिट और नॉन मेरिट सब बराबर हैं, जैसा कि वो अभ्यर्थी बताते हैं। तो ये भी एक अहम मुद्दा है जिसे आप लोगों को उठाने उठाना ज़रूरी है।
आप देखिए, मैं इस मुद्दे को काफ़ी नीचे तक उठा चुका हूँ। बिहार स्टेट स्टेट का मुद्दा मैंने एकदम शुरुआत से उठाया हुआ है और विधानसभा के अंदर हमने यही कहा था। देखिए, सैंतीस हज़ार बहाली के लिए सरकार सैंतीस गलतियाँ कर चुकी है स्टेट के मामले में। बारह मार्च को जो रिज़ल्ट आया था उसमें कुछ और नंबर अनाउंस हुआ, इक्कीस जून को जो रिज़ल्ट आया उसमें कुछ और नंबर कुछ और नंबर अनाउंस हुआ, बाद में सरकार कुछ और डेटा कह रही है।
कुछ और नंबर।
तो स्टेट की बहाली को सीधे सीधे बिहार के शिक्षा मंत्री और शिक्षा विभाग ने तबाह किया है। इस सिलसिले में शिक्षा मंत्री से भी मैं मुलाकात कर चुका हूँ, शिक्षा सचिव से भी मिल चुका हूँ और विधानसभा में मैंने सवाल भी दिया है। हमने यही कहा है कि आप दोनों अभ्यर्थी जो नॉन मेरिट में है, जिनको आपने कह दिया था कि आप अपनी नौकरी पक्की समझिए, और जो लोग मेरिट लिस्ट में आए हैं, आप इनके साथ नाइंसाफ़ी मत कीजिए। सरकार की गलती है, विभाग की गलती है, आपके पास जो भी जो लोग हैं उनको, उनके ऊपर आप कार्रवाई कर सकते हैं, लेकिन स्टूडेंट्स जो हैं, जो अभ्यर्थी हैं, वो विक्टिमाइज नहीं होने चाहिए, उनको इसका वो नहीं भुगत सकते हैं आपकी गलती का खामियाजा। तो मैंने विधानसभा के अंदर सुझाव दिया था, सरकार से सवाल पूछते हुए मैंने कहा था कि जो इनटेक है, मतलब जो सीटें अवेलेबल हैं, जो सरकार ने घोषित कर रखी है, अलग-अलग जो नियोजन इकाइयाँ हैं, उन्होंने जो सीटें चिन्हित कर दी है सरकार को कि हमारे पास इतनी वैकेंसी है, उन तमाम आपके पास जो वैकेंसी है उसमें आप उसकी संख्या और जोड़िए और सारे लोगों को आप ज्वाइनिंग दे दीजिए, क्योंकि आपने कहा है एडवर्टाइजमेंट में कि ये जो बहाली है ये कॉम्पिटिटिव बहाली है।
बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अब जब कॉम्पिटिटिव बहाली है, प्रतियोगी परीक्षा है, आपने कहा है कि भाई पहले की किसी भी परीक्षा से ये अलग है, इस लिहाज से हम सीट के बराबर ही लोगों का रिजल्ट जारी करेंगे, और एक तरफ आपने कह दिया है सारे क्वालिफाइड स्टूडेंट्स से कि आपकी नौकरी पक्की है, यही आपका रिजल्ट है, तो आप सबको नौकरी दीजिए। आपके पास तो सीटें तो तीन लाख खाली हैं, सब मिलाकर के सत्तर अस्सी हज़ार हो रहे हैं, आप सबको नौकरी दीजिए। आपने मिस्टेक किया, आप अब समझिए, एक, एक मेरे पास छात्र का फ़ोन आता है बारह मार्च के बाद, जब उसकी आ, सरकार ने कहा कि सबकी नौकरी पक्की समझिए, तब उसकी शादी तय हो गई।
लोगों को लगा कि नौकरी पक्की समझिए, अगर सरकार खुद ही कह रही है, शिक्षा मंत्री खुद ही कह रहे हैं, तो इनकी तो नौकरी है।
हाँ तो हो गई लगभग।
उसकी शादी तय हो गई और शादी टूट गई बाद में। तो ऐसे लोगों का सरकार के पास क्या जवाब है? शिक्षा मंत्री अगर मीडिया को बुला करके प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहते हैं कि हाँ सबका नौकरी हो जाएगा आप, क्योंकि सीट से कम हम लोग रिजल्ट दे रहे हैं, बारह मार्च की बात है, तो अब अब वो लोग क्यों भुगते हैं?
प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। सही बात।
इसलिए हमने सजेशन दिया कि आप इंटेक बढ़ा लीजिए, अपना सीट बढ़ा लीजिए और सबको लीजिए।
सबको ले लीजिए,
और ये नियोजन सिस्टम जो बिहार में है, ये जब तक बिहार में रहेगा, आप समझिए कि शिक्षकों की कमी जो है वो नहीं पूरी हो पूरी नहीं हो पाएगी।
वो पूरी नहीं हो।
उसमें फंसान है, सीटें खाली रह जाती हैं किसी भी हालत में।
बिल्कुल।
जी जी।
तो ये हमारे साथ मौजूद थे संदीप सौरभ जी, जो खुद युवा हैं और युवा की परेशानी को अच्छे से समझते हैं और यही वजह है कि उन्होंने सदन में भी युवाओं के लिए आवाज़ उठाई थी। वो bssc अभ्यर्थियों के लिए खुद चलकर आयोग गए और वो लगातार युवाओं की परेशानी, खासकर रोज़गार से जुड़ी परेशानी पर ख़ुद ध्यान दे रहे हैं, सरकार का भी ध्यान उस तरफ आकृष्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस तरह हम लगातार बने रहेंगे और आपको अपडेट करते रहेंगे ख़बरों के साथ। तो अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर फेसबुक के ज़रिए देख रहे हैं तो पेज लाइक करें, साथ ही ट्विटर हैंडल पर हमें फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।